तो वेलकम बैक। यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं HYBRIDIZATION, ठीक है। सो यहाँ पे HYBRIDIZATION वापस से स्टार्ट करते हैं। HYBRIDIZATION में हमने देखा था कि HYBRIDIZATION निकाली कैसे जाती है। उससे पहले हमने यहाँ पे एक बार रिवीजन कर लेते हैं फास्टली। यहाँ पे सबसे पहले हमने, हमने पढ़ा था यहाँ पे PERIODIC TABLE। PERIODIc TABLE में पढ़ा था S block, P block, D block and F block. और इसका तरीका तैयार करने का हलीना की रब से फरियाद, बेटी मांगेगा स्कूटी बाप रोए, सेकंड ईयर लाएंगे ऐसी, टीजर आहा, वे नवाब थे, करोड़ मोल वाला, मन तक रे, फिर उठा ओसामा, करोड़, अ, कौन रह गए रेगुलर, नहीं पढ़ोगे पिटोगे, क्यों आ गया हूँ, जिंक कैडमियम मरकरी, बैगन आलू गाजर इन थैला, कैटरीना से ले जींस नहीं पहने, नहीं पापा ऐश्वर्या सबसे बिंदास, ओल्ड स्टाइल से टीपो, फिर कल बाहर आई आंटी, हिना ने आकर छेड़ ली, ठीक है। फिर ले सिर पर नदियां प्रेम की समाई, यूं ही गदगद तब दिल हुआ और तुम अब लौटो। था-, टांगों पर उनके नजर पड़ी, आसमान चमका, बिल्ली कड़की, एहसान फरामोश, मनचली निकली लड़की, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें तो ढंग से एक एक, एक करके देखी, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे आए, कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखा जाता है कि one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three ten. And मैंने कहा था कि इतना तो याद होना ही चाहिए, वन एस टू से लेके थ्री डी टेन तक इतना तो याद होना ही चाहिए, इसमें कोई बट नहीं चलेगा, इतना याद होना चाहिए। उसके आगे का भी अगर करना हो तो ये तरीका है एक जिससे हम पूरा याद कर सकते हैं। एक तरीका और है हालांकि, ठीक है, आ, आ, उसको भी हम डिस्कस कर लेंगे पर अभी नहीं, ठीक है। वो तरीका ये है वैसे, जैसे कि वन एस है, वन एस, चलो देखते हैं अभी, अभी हाथों हाथ ही करवा देते हैं, एक सेकंड बस पहले इसको रिवाइज कर लेते हैं। तो इसके बाद कॉन्फ़िगरेशन लिखनी सीखी कि किसके कॉन्फ़िगरेशन कैसे है, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे देखा कि बेसिकली कॉन्फ़िगरेशंस हमने देखी यहाँ पे लिखना, कॉन्फ़िगरेशंस कैसे लिखी जा सकती हैं S P D F block की, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पे आ गए कि ओके डी ब्लॉक की एक्सेप्शंस देखी हमने, ठीक है। डी ब्लॉक के एक्सेप्शंस के बाद आयनाइजेशन एंथैल्पी वगैरह के बारे में बोला कि हम पढ़ेंगे, so we will study that as well. हमने यहाँ पे देखा कि, आ, कौन एक्सेप्शंस के हिसाब से क्यों कॉन्फ़िगरेशंस कैसे लिखी जा सकती हैं, ठीक है, क्यों एक्सेप्शंस होती हैं वो, ठीक है। और उसके बाद हमने यहाँ पे देखा, आ, कि, आ, पैरामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक कैसे निकाला जाएगा, हाफ फील्ड फुल फील्ड क्या होता है, three D four D five D six D series क्या होता है, ठीक है। तो काफ़ी सारी बातें ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी हैं यहाँ पे, ठीक है। बोर, आ, मैग्नेटिक मोमेंट कैसे निकाला जा सकता है, HYBRIDIZATION निकालनी सीखी थी, प्लस माइनस डिवाइड, आ, वगैरह कैसे होगा वो सब चीज़ें देख ली थी, ठीक है। तो अभी क्या है ना कि थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ते हैं और इसमें, अ, देखते हैं आगे का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टॉपिक डाल देता हूँ, इसको रब करना पड़ेगा, वापस से टॉपिक डाल देते हैं HYBRIDIZATION। HYBRIDIZATION को कंटिन्यू करते हैं और इसको अच्छे से तैयार करते हैं। तो HYBRIDIZATION में क्या है कि कुछ शेप्स होते हैं, जैसे कि एस पी हो गई, एस पी टू हो गई, एस पी थ्री हो गई, एस पी थ्री डी हो गई, इस तरीके से।
ठीक है। अच्छा, एस पी थ्री में दो चीज़ें हो गई, एक तो एस पी थ्री होती होती है और एक डी एस पी टू भी होती है, ठीक है। एस पी थ्री और डी एस पी टू ये दो स्ट्रक्चर्स होते हैं हमारे पास। तो सबसे पहले हम एस पी की बात करेंगे। तो देखो एस पी में क्या है कि उससे पहले ये HYBRIDIZATION पढ़ने से पहले ये तो चलो पढ़ लेंगे, HYBRIDIZATION से पहले यहाँ पे हम डिस्कस कर सकते हैं कि जो एस है, जो पी है, जो डी है और एफ है, इनकी शेप्स किस तरीके से होती हैं। तो एस की जो शेप होती है वो होती है स्फेरिकल, ठीक है, स्फेरिकल शेप होती है, एक स्फेयर जैसी। पी की जो शेप होती है, पी तीन एक्सेस में लाई कर सकता है, एक्स एक्सेस में, वाई एक्सेस में या जेड एक्सेस में। अभी एक्स वाई जेड एक्सेस क्या है, देखो ऐसे है तो एक्स एक्सेस हम मान लेते हैं उसको, ये एक्स एक्सेस में है इस टाइम, पी एक्स बोलेंगे इसको। वाई एक्सेस ऐसे हो गई, ये पी वाई हो गया, और जेड एक्सेस कुछ इस तरीके से हो गई, ये पी जेड हो गया, ठीक है। बोलो कुछ भी, शेप डंबल जैसी होगी, डंबल उठाते हैं ना जिम में जाके, D U M B E L L, dumbbell, ठीक है, डंबल शेप होती है इसकी। और इसकी एस की स्फेरिकल, पी की डंबल, और डी में पांच होते हैं। क्या क्या पांच होते हैं नाम उनके, D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square, और एक लास्ट है डी जेड स्क्वायर, ठीक है। एफ की कोई प्रॉपर शेप नहीं होती, नो प्रॉपर शेप, कोई फिक्स शेप नहीं है इसकी, ठीक है। ये थ्री डी ओरिएंटेशन में रहता है, बस इतना ध्यान रखना है। वैसे इसकी शेप कहीं पूछी नहीं जाने की, क्योंकि होती डिस्क्राइब ही नहीं करी गई अब तक, पूछी कहाँ से जाएगी। ये तीन हम सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे, डी एक्स वाई सबसे पहले स्टडी करते हैं, डी एक्स वाई। तो यहाँ पे बनाओ एक्स एक्सेस, यहाँ पे बनाया वाई एक्सेस, और इसको बना देते हैं, इसकी शेप इस तरीके से हो गई, ठीक है। यहाँ देखने को मिल रहा है डबल डंबल, डबल डंबल, ठीक है, दो डंबल रखे हुए हैं, तो ये इसकी शेप हो गई। अगर मैं यहाँ पे बना दूँ मतलब वाई जेड, तो ये तो ये वाई डी वाई जेड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे डी एक्स जेड भी बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ एक्स बना दो, यहाँ जेड बना दो, बस इतना ही फर्क है, ठीक है। तो इतना तो ये हो गया। अब इसके बाद कुछ शेप्स और भी आते हैं डी में, D X square minus Y square, ये कैसे बनता है, ये ऐसे बनता है, ये इस तरीके से, ठीक है, D X square minus Y square. और डी जेड स्क्वायर जो बनेगा वो इस तरीके से बनेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से ये ये बनाना जरूरी है। तो इस तरीके की इसकी शेप होती है, ये ध्यान रखनी है, स्ट्रक्चर सारी ध्यान रखनी है। D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square, D Z square, इसमें कि ये एक्स है, ये वाई है, और इम्पोर्टेंट है ये जेड है, ठीक है। इससे मतलब नहीं है, कुछ भी हो सकता है, ये जेड है, ये ध्यान रखना है बस, ठीक है। सो, ये इस तरीके से स्ट्रक्चर्स बनेगी, इन्हें इतने प्रिसाइज तरीके से याद करने की जरूरत नहीं है। मान लो मैंने यहाँ पे नाम दे दिया वाई, यहाँ पे नाम दे दिया एक्स, अब भी क्या बनेगा, ये अगर मैं ऐसे बना देता हूँ तो ये किसका नाम है, डी एक्स वाई का नाम है। इंपॉर्टेंट है यहाँ और यहाँ क्या है, बस उतना। कौन कहाँ है एग्जैक्ट, यहाँ एक्स हो सकता है, यहाँ एक्स, यहाँ वाई हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है, उससे मतलब नहीं है। इंपॉर्टेंट है ये दोनों नाम क्या है, एक जगह एक्स है एक जगह वाई है, तो डी एक्स वाई हो गया, ठीक है, बस इतना ध्यान रखना है। अच्छा, इतना हमने देख लिया। अब इसके बाद हम यहाँ पे इनकी प्रॉपर शेप्स की बात कर रहे थे कि एस पी होगा तो क्या होगी शेप। तो एस पी कुछ इस तरीके से बनता है, एस छोटा सा होता है तो वो इसके अंदर चला जाता है, एस पी इस तरीके से बन गया, लीनियर स्ट्रक्चर हो गई है। अच्छा, जब कोई लाइन सीधी होती है तो उसका जो एंगल होता है ना, एंगल होता है 180 डिग्री, 180 डिग्री, बिल्कुल सीधा रखा हुआ होगा कुछ, ठीक है। एस पी टू का मतलब क्या हो गया, तो एस पी टू का मतलब हो गया एक एस और दो पी। अच्छा, तो एक एस पी हो सकता है, एक्स और पी हो सकता है, पी जो है एक्स और वाई हो सकता है, हो सकता है पी जो वो एक्स प्लस जेड हो, हो सकता है, हो सकता है पी वाई और जेड हो, ठीक है। तो कोई भी ओरिएंटेशन में यहाँ पे पॉसिबिलिटी हो सकती है। अच्छा, इसकी स्ट्रक्चर शेप कैसे बनती है, वो बनती है इस तरीके से। एक सेकेंड, दोबारा से बनाते हैं इसको। तो एक इस तरीके से, बाकी एक इस तरीके से, एक इस तरीके से, ठीक है। वो छोटे छोटे एस अंदर बना सकते हैं, एक्स का एक ऑर्बिटल छोटा सा बनाया जा सकता है यहाँ पे, सॉरी एक कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। तो मैं एक बार दोबारा बना देता हूँ इस स्ट्रक्चर को। ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, इस तरीके से। इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये है, इसको ऐसे भी बना सकते हैं हम सिंपल, ठीक है। एस पी टू स्ट्रक्चर जो है वहाँ पे उसके बीच में 120 डिग्री का एंगल बनता है। यहाँ पे कितना एंगल बनता है, 120 डिग्री। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 120 डिग्री के कितने एंगल बनते हैं, तीन एंगल पॉसिबल है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखो ये भी 180 डिग्री है, टोटल कितना हो गया 360। यहाँ पे भी 120, 120, 120 कितना हो गया 360। अब बनते हैं, अब चलते हैं एस पी थ्री पे, ठीक है। इसी में एक और स्लाइड ऐड कर लेते हैं और चलते हैं एस पी थ्री पे। तो एस पी थ्री का मतलब एक S, P X, P Y, P Z, ठीक है, ये हो गया एस पी थ्री। तो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर किस तरीके से बनेगी, टेट्राहेड्रल। कैसी, टेट्राहेड्रल, तो यह ध्यान रखनी है। अच्छा, इसके पहले वाली शेप का नाम नहीं बताया, इसका जो नाम है वो है ट्राइगोनल प्लेनर। क्यों ट्राइगोनल प्लेनर? ऐसा इसलिए क्योंकि एक प्लेन में, जैसे कॉपी अपने हाथ पे रख लो तो वो कॉपी एक हाथ वाले प्लेन में रखी हुई है, तो इस तरीके से यहाँ पे प्लेनर स्ट्रक्चर हो गई। प्लेनर मतलब उसी प्लेन में, एक ही प्लेन में। और अच्छा, प्लेन के बाहर होने का मतलब क्या है? प्लेन के बाहर होने का मतलब है कि जैसे कॉपी है, कॉपी हाथ पे रख लो और कॉपी को फिर फोल्ड कर लो, मतलब कॉपी का एक जो सिरा है वो हाथ, एक मैं बना के दिखाता हूँ अगर बन जाए तो, ठीक है, एक सेकंड। ये मान लो ऐसे, ये हमारा हाथ है, ठीक है, हाथ है, ठीक है ना।
तो ये इस तरीके से हाथ है किसी का, एंड उस हाथ पे कॉपी रख रखी है ऐसे, ठीक है, और उस पर कुछ भी लिखा हुआ है, तो वो कॉपी पढ़ रहे हैं। लेकिन अब क्या करा, कॉपी को एक हिस्सा ऐसे रख लिया आगे को करके, ठीक है, इस तरीके से कॉपी का एक हिस्सा ऐसे फोल्ड करके रख लिया हमने, मतलब वो लैपटॉप की तरह रखा हुआ है हाथ पे, जैसे लैपटॉप खोल के रख दिया हो, तो इस तरीके से दो दो अलग अलग प्लेन में चला गई बात। तो लेकिन ये प्लेनर होता है, प्लेनर मतलब एक ही प्लेन में सब चीज़ें। अच्छा आगे देखते हैं टेट्राहेड्रल शेप क्या होती है। टेट्राहेड्रल होती है ऐसे, इस तरीके से, ये सबके बीच में फिक्स एंगल होगा 109 डिग्री 28 मिनट, ये याद करना है, ठीक है, 109 डिग्री 28 मिनट, ये फिक्स एंगल है 109 डिग्री 28 मिनट sp3 के केस में। इतना आ गया समझ में? शेप के नाम याद करने हैं, दोबारा से एक बार देख लेते हैं। एस पी लीनियर शेप होती है इस तरीके से, 180 डिग्री एंगल हो गया। sp2 इस तरीके से 120 डिग्री एंगल हो गया। sp3 इस तरीके से टेट्राहेड्रल हो गया। चलो आगे देखते हैं, sp3 में एक और स्ट्रक्चर और इसको मैं लिख सकता हूँ dsp2, इसमें भी चार ही हैं, तीन और एक चार, दो तीन और एक चार, चार वाले दो पॉसिबिलिटीज हैं, ये तो sp3 बन सकती है, dsp2 बन सकती है। ओके, तो अगर dsp2 वाले भाई साहब बनते हैं तो उनकी स्ट्रक्चर बनती है कुछ इस तरीके से, एक दो तीन चार, सब में 90 डिग्री, नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ हो गया ना टोटल। तो ये dsp2 structure बनती है कुछ इस तरीके से, ठीक है, ऐसे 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 ऐसे। दोबारा, ठीक है, dsp2 को दोबारा देखते हैं। dsp2 तो S तो है ही, साथ में px है, py है और d x square minus y square है, ठीक है। तो ये एक ऐसे एक ऐसे एक ऐसे, x, x square minus y square देखा था ना हमने, इस तरीके से बना हुआ था, है ना, तो वही है यहाँ पे भी, एक स्क्वायर बना लो यहाँ पे, तो इस तरीके से ये है यहाँ पे, और सब में एंगल कितना है, 90 90 90 90, ये हो गया स्क्वायर, और प्लेन में ही रखा हुआ है तो प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर इसकी शेप है, या यह ध्यान रखना, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ क्या आ सकता है कि 90 डिग्री के कितने और 180 डिग्री के कितने यहाँ पे एंगल दिख रहे हैं। तो 90 डिग्री के तो चार दिख रहे हैं, ये भी 90 है, ये भी 90 है, ये भी 90 है, ये भी 90 है, तो 90 डिग्री के तो चार हो गए। और 180 डिग्री का ये पूरा एक 180 डिग्री का है, ऐसी ये भी पूरा एक 180 डिग्री का है, तो दो 180 डिग्री कैसे हैं, दोबारा एक डायगोनल दिख रहा है ये वाला पूरा जाता हुआ, ए बी नाम दे देते हैं इसको, तो ए बी वाला, तो ए बी वाले पे पूरा 180 डिग्री बनना है, ठीक है। ऐसे ही इसको मैं सी डी नाम दे देता हूँ, तो सी डी में अगर देखा जाए तो ये भी 180 डिग्री है, सी और डी में, ठीक है। तो 180 डिग्री के दो हैं, 90 डिग्री के चार हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं इसमें और एस पी थ्री डी देखते हैं कि एस पी थ्री डी में कैसे होता है। एस पी थ्री डी, तो एस पी थ्री डी का मतलब हो गया S plus P X plus P Y plus P Z, ठीक है, प्लस डी जेड स्क्वायर। ये ध्यान रखना है, पी जेड और जी जेड स्क्वायर इसमें आ जाता है। मतलब इसकी structure जो बनती है वो कुछ इस तरीके से बनेगी, ठीक है, एक ऊपर एक नीचे और तीन इधर, एक दो और तीन। दोबारा से अच्छे से नहीं बना structure, दोबारा से बनाते हैं इसको, ऐसे करके बना दो, एक ऊपर भेज दो, एक नीचे भेज दो, तीन ऐसे भेजने, एक दो तीन, ठीक है, एक ऊपर, मतलब लोन पेयर हो भी सकता है नहीं भी हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि लोन पेयर है यहाँ पे नहीं है। तो इसकी structure कुछ इस तरीके से बनती है, तीन ऐसे और दो ऐसे, पाँच हो गए ना टोटल, तीन चार पाँच। तो ये कैसे बनेगी, मतलब ऐसे मान लो कि अब यहाँ पे यूट्यूब पे जाना पड़ेगा, एक सेकेंड रुको, मैं यूट्यूब पे सर्च, एक सेकेंड, यूट्यूब की जरूरत नहीं है, trigonal planar in three D देखते हैं जी, सीधा सीधा देखते हैं, trigonal planar in three D, कोई वीडियो दिखाओ अच्छी सी, आ, कुछ है ठीक ठाक सा। ट्राइगोनल प्लेनर हम थ्री डी में देख रहे हैं कि कैसा होगा। ओके, कुछ इस तरीके से, दो तीन और एक ऊपर एक नीचे। दोबारा कोई और सी structure देखते हैं, कोई अच्छी सी हो, एक मिनट, इमेजेस के सेक्शन में जाकर देखते हैं। तो ये खुल गया हमारे पास सारी स्ट्रक्चर्स। प्लेनर की हम बात कर रहे हैं, by pyramidal, sorry trigonal planar क्यों देख रहे हैं, बाई पिरामिडल देखेंगे ना, trigonal bipyramidal structure in three D. तो ये हो गया ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, आगे ये रहा। तो जी ऐसे आ, कोई अच्छी सी शेप खोल लेते हैं। ट्राइगोनल बाई पिरामिडल हमें देखना है, जो हमने यहाँ पे बनाया ये ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है, इसको क्या कहते हैं, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, पिरामिडल, ठीक है। एक बार सारी स्ट्रक्चर्स प्रॉपरली देखते हैं कि जो हमने लिखा है वो बनेंगी कैसे। तो देखो कोई मिलती है तो देखते हैं, हाँ इस तरीके से ये structure ठीक दिख रही है मेरे को, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा इधर कर लेता हूँ मैं, हाँ अब दिख रहा होगा, ठीक है, हाँ। तो ये यहाँ पे हम देख सकते हैं इसको इस तरीके से कि इसको थोड़ा सा और इधर कर लेते हैं, एक इधर, ठीक है, एक सेकेंड रुको मैं वो ले लेता हूँ मार्कर, अब समझ में आएगा ढंग से। ये देखो एक इधर दिख रहा है, एक इधर पीछे, एक इधर, एक ऊपर एक नीचे, और बीच में मेटल लगा हुआ है, ठीक है। बीच में सेंट्रल एलिमेंट है, उसके एक इधर है, देखो सेंट्रल एलिमेंट, इसके एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक ऊपर एक नीचे, पांच हो गए। और ये इस तरीके से कोई structure बनती है।
तो अब इसको समझते हैं। अब मैं यहाँ पे वीडियो एक्चुअली मैंने ऑन नहीं कर रखी, अदरवाइज ये ज़्यादा अच्छे से समझ में आता। तो यार देखते हैं उसके लिए भी क्या कर सकते हैं। हम्म, कोई प्रॉपर structure मिल जाए ना। ओके let me सी कि कोई structure मिलती है नहीं। तो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल में हमें चेक करना है, ठीक है। वैसे तो ये समझ में आ रहा है, इसी में ट्राई करते हैं समझने का। एक सेकेंड बस, पेन कहाँ गया? Mouse and here we have pen. Pen खो गया हमारा। क्लियर ऑल माय ड्राइंग्स, इसे वापस भेजो, वापस एनोटेट पे जाओ एंड या आ गया पेन। तो देखो ये जो ऊपर दिख रहा है और इसके साथ ये एंगल कितना है 90, ऐसी एक पीछे भी है, पीछे भी है, तो उसके साथ भी एंगल कितना होगा 90। एक ये है, इसके साथ भी इसका एंगल कितना होगा 90। नहीं आ रहा समझ में। एक देखो ये ऊपर है की साइड है, ये फॉस्फोरस लगा हुआ है इसके ऊपर। ऊपर मतलब क्या आ, कि जैसे कि ये हमारा हाथ है, इसके ऊपर की साइड है एक, ठीक है, हाथ के ऊपर की साइड, ठीक है, निकला हुआ एक ऐसे है, एक ऐसे है, एक ऐसे है और एक हाथ के नीचे की साइड है, ठीक है। तो उसका इसके साथ भी 90, इसके साथ भी 90, इसके साथ भी 90, ऐसे नीचे वाले का इसके साथ 90, इसके साथ 90 और इसके साथ भी 90। तो 90 डिग्री के टोटल हो गए 6, ठीक है। 180 डिग्री के कितने हो गए, 180 डिग्री के हो गए यहाँ पे सिर्फ ये जो पूरा जा रहा है 180 डिग्री का हो गया एक। अगर इस चीज़ ढंग से समझ नहीं आई तो मैं प्रॉपरली एक वीडियो बना के वीडियो इसके लिए बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ हो सकता है ऐसे समझ में ना आ रही हो डायरेक्टली, ठीक है, तो वो एक मिनट में समझ में आ जाएगी। फिलहाल इस चीज़ को हम थोड़ा सा यहीं तक रखते हैं कि याद रख लो फिलहाल, अदरवाइज मैं वैसे एक वीडियो इसके लिए अलग से फॉर्म करके वो बता दूंगा कि एग्जैक्टली हो गया रहा है इसमें, ठीक है ना। तो फिलहाल जो इसमें 90 डिग्री के एंगल बनेंगे वो 6 बनेंगे और 180 डिग्री के जो बनेंगे वो सिर्फ एक बनेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है इसमें। तो अभी हमने क्या क्या देख लिया, एसपी देख लिया जिसकी लीनियर structure हो गई, sp2 देख लिया जिसकी ट्राइगोनल प्लेनर हो गई, sp3 tetrahedral, dsp2 square planar, sp3d हमने देख लिया। sp3 की structure कैसी होती है, sp3 की जो structure होती है वो होती है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। इसके बाद दो नाम और हैं, एक होता है sp3d2, ठीक है, 3 4 5 6, ठीक है। तो इसमें हो गया S plus P X plus P Y plus P Z plus D X square minus Y square plus, ठीक है, डी जेड स्क्वायर। तो इसमें सारे आ गए जो भी हमने अब तक देखे हैं सब आ गए इसमें।
चलो तो इसकी structure देखते हैं। वही अब सिंपल है, पिछली बार ट्राइगोनल था, इस बार square planar, square bipyramidal, square bipyramidal, pyramidal. इन सबको ऐसे समझ में नहीं आएंगे ये सब, इनकी प्रॉपर क्या है ना वीडियो फॉर्मेट में बनाना पड़ेगा। सो आई ट्राई कि मैं इसको वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट करके तब भेजूँ। मतलब ये तो वीडियो रहेगी, लेकिन एक प्रॉपर जिसमें वीडियो कैम ऑन रहे तो उसमें तब समझ में आएगा। ये यहाँ पे 90 डिग्री के जो हैं, 1 2 3 4 ऊपर हैं, 4 नीचे हैं, 8 और बीच में 4 हैं, 8 और 4 12 एंगल हो गए 90 डिग्री के, और 180 डिग्री का हो गए एक पूरा ये, एक पूरा ये, एक पूरा ये, 3 हो गए 180 डिग्री के। और सॉरी यहाँ पे तो सिर्फ एक ही होगा ना 180 डिग्री का जो पूरा है ऊपर वाला, तो 180 डिग्री का यहाँ पे एक हो गया। इसी तरीके से हमारे पास structure आते निकल के, आ, S P three D three which is pentagonal bipyramidal, pentagonal bipyramidal, pyramidal, ठीक है। तो ये किस तरीके से होती है, ऐसे ऐसे पेंटागन ऐसे बनता है, और बाई पिरामिडल तो समझ में आ गया, 1 2 3 4 5, ठीक है, एंड एक इधर एक इधर, एक ऊपर एक नीचे। तो अगेन इसमें 90 डिग्री के ध्यान रखना है, 90 डिग्री के 10 बनते हैं, 180 डिग्री का पूरा एक ही बनेगा सिर्फ, और 72 डिग्री के इसमें बन गए 5, ठीक है। ये एंगल बहत्तर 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 बहत्तर, बहत्तर इंटू पाँच तीन सौ साठ, तो इसमें भी एंगल 360 का आ गया, ठीक है। तो these are all the shapes जो ध्यान रखनी है, यही शेप्स होती हैं, ये 5-6 नाम यहाँ ध्यान रखने हैं। सबसे पहला नाम है एस पी, दूसरा नाम है एस पी टू, फिर S P three, D S P two आएगा इसमें, और एस पी थ्री डी, ठीक है, S D S P two हो गया ना, इसके बाद एस पी थ्री डी हो गया, S P three D two और S P three D three, ठीक है। ये हो गई शेप्स कंप्लीट। HYBRIDIZATION हमने देख ली, एक बार सारा रिवीजन कर लिया, ठीक है। एक चीज़ मैंने यहाँ पे और बताने को कहा था कि वो जैसे वन एस टू एस वाली चीज़ जो है वो डायरेक्टली कैसे कर सकते हैं हम सॉल्व, अगर मैं वैसे ध्यान नहीं रह रहा तो, तो वो भी देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। वैसे तो ध्यान रहना चाहिए, जैसे कि one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten, four P six, five S two, ठीक है, इस तरीके से ये ध्यान रहना चाहिए। बट चलो नहीं है याद, और हम वो भी नहीं बनाना चाह रहे, वो जो वन एस टू एस वाली बड़ा सा ऐसे ऐसे करके वो भी हम बनाना नहीं चाह रहे, तो अब सीधा सीधा कैसे लिखें वो बताना है, ठीक है। हम्म, इसे मिटाते हैं। हाँ जी, तो अब स्टार्ट करते हैं उसको समझना। देखो वन एस है, ठीक है, पहले वन एस लिखना है, उसके बाद एक काम करो वन पी लिख लो, ठीक है, फिर वन एस, वन पी और डी और एफ, चार चीजें हैं। एक काम करते हैं, इसे छोड़ो, एस पी, ठीक है। देखो यहाँ पे देखते हैं इस तरीके से, एन एस, ठीक है, और यहाँ पे एन पी, जैसे कि यहाँ पे थ्री एस है और थ्री पी है, ठीक है, यहाँ पे फोर एस है, फोर पी है, लेकिन बीच में आ गया एन इंटू डी, ठीक है, N minus one into D, और यहाँ पे आएगा N minus two into F. अभी क्या हो रहा है पता नहीं, दोबारा से मान लो वन में लिखना है, सबसे पहले एन वन रखते हैं, वन एस, वन एस वाले पूरा सीक्वेंस लिखना है, one S one P, one में से वन गए, जीरो डी, और यहाँ पे माइनस वन एफ, ऐसे आएगा। ये पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है उसका रीजन समझते हैं। देखो अब यहाँ गौर से समझने वाले, एक बार ये चीज़ समझ में आ गई तो फिर लाइफ टाइम के लिए याद हो जाएगी। बात क्या है ना, एक लाइन ध्यान रखनी है, higher the value of N plus A, चलो हाँ तो ठीक है, N higher the value of N plus L, higher the energy of subshell, energy of subshell, ठीक है, higher the value of N plus L, higher the energy of subshell. If the value of N plus L is same, then the value, value of N decides the game. ये एक तरीके की पोयम है जो ध्यान रखनी है chemistry में। मतलब क्या है इस बात का वो समझते हैं, मुद्दे की बात। मान लो हमारे पास है फोर एस है, फोर पी है, या, अ, मान लो वन डी है, ठीक है, समझते हैं इसको। हालाँकि वन डी पॉसिबल नहीं है, पर देखते हैं ना कि क्यों पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे पहले ध्यान रखना है एल क्या एल, एल देखो एस पी, जैसे एल जो है एजीमुथल क्वांटम नंबर होता है, एल होता है, ठीक है। अभी उस डिटेल में जाएँगे, एटॉमिक स्ट्रक्चर का टॉपिक है, बट यहाँ chemistry में काफ़ी इंपॉर्टेंस है इसकी। एल की जो पॉसिबल वैल्यूज हैं वो जीरो वन टू थ्री इस तरीके से होती हैं। ये एस के लिए होती है, ये पी के लिए होती है, डी के लिए होती है और एफ के लिए होती है। एस की जो वैल्यू है वो जीरो वन टू थ्री इस तरीके से हो गई। जीरो होती है एस के लिए, वन होती है पी के लिए, टू होती है डी के लिए, थ्री होती है एफ के लिए। एन ये होता है, इसको कहते हैं एन, ठीक है, इसको कहते हैं एल, ठीक है। तो अब एन प्लस एल करो, समझ में आ जाएगा। यहाँ पे एन प्लस एल कितना है, फोर प्लस एस के लिए एल की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो ये आ गया फोर। यहाँ पे एन प्लस एल कितना है, फोर प्लस वन फाइव। यहाँ पे एन प्लस एल कितना है, वन प्लस एल कितना है, वन टू। लेकिन एन ज़्यादा होना चाहिए एल से, ठीक है, अदरवाइज इक्वल भी हो सकता है, लेकिन एल की वैल्यू एन से ज़्यादा नहीं हो सकती। यहाँ पे एन की तो वैल्यू वन है, एल की वैल्यू कितनी हो गई वन, ठीक है, S P D sorry two हो गई है, एल की वैल्यू हो गई टू, तो एल ज़्यादा हो गया, तो इसलिए पॉसिबिलिटी ख़त्म, ठीक है। तो यहाँ पे ये पॉसिबल है, है, ये पॉसिबल है, है। मान लो आप कुछ और लेते हैं, मान लो अपन ले लेते हैं थ्री एफ, क्या थ्री एफ पॉसिबल है या नहीं वो देखते हैं। तो एन की वैल्यू कितनी है थ्री, एल की वैल्यू कितनी है, एफ के लिए एल की वैल्यू होती है थ्री, तो थ्री एफ बेसिकली एन जो है एल से ज़्यादा ही रहेगा, ना कि इक्वल, ठीक है। एन की वैल्यू एल से ज़्यादा रहनी चाहिए, थ्री एफ पॉसिबल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मान लो टू एफ देखते हैं, टू एफ पॉसिबल है या नहीं है, एन की वैल्यू कितनी है टू, एफ की वैल्यू कितनी है थ्री, तो मतलब एल की वैल्यू एफ के लिए थ्री, तो ये ज़्यादा हो गया, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें देखना है कि कौन पॉसिबल है कौन पॉसिबल नहीं है, वो हम यहाँ से देख सकते हैं। अब अपन वापस अपने कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है, one S, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P. देखो आप करना क्या है, मुद्दे की बात है, करना क्या है। पहले वन आएगा, फिर टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर फोर, इतना तो ठीक है। और लिखते कैसे हैं, एस सबसे पहले, एस पी डी और एफ ऐसे लिखेंगे, ठीक है। दोबारा से एस पी, एस के बाद पी, फिर डी यहाँ और एफ यहाँ, ऐसे, ठीक है। अब दोबारा से स्टार्ट करते हैं कि लिखना कैसे है। पहले वन ले लेते हो, वन पकड़ के बैठ जाते हैं, तो वन एस लिख दिया, फिर वन पी लिख दिया, ठीक है। वन में से एक घटा दो, कितना आएगा जीरो डी, और जीरो में से भी एक घटा दो तो आएगा माइनस वन एफ। देखो जी ये तो पॉसिबल है ही नहीं, ये भी पॉसिबल नहीं है और ये भी पॉसिबल नहीं। क्यों पॉसिबल नहीं है ये, एन की वैल्यू इसमें कितनी है वन, एल की वैल्यू कितनी है एस पी डी एफ, तो जो एल की वैल्यूज निकलती है वो क्या zero one two three, L P के लिए वन वैल्यू है वन, तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि एन और एल सेम हो गए, जो कि नहीं हो सकते। एन की वैल्यू ग्रेटर ही होती है एल से, ठीक है, ये हमने यहाँ देखा एन की वैल्यू ग्रेटर होती है एल से, ना कि इक्वल, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमने इक्वल हो गए दोनों, तो ये पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए वन एस में सिर्फ वन एस पॉसिबल है, ठीक है। अब अगर टू पे, वन के बाद टू पे आ गए, वन के बाद खत्म हो गई, अब टू एस देखते हैं, टू एस फिर आ गया two P, one S two S two P, two P के टू, टू में से वन माइनस कर दो वन डी, और वन में से वन माइनस कर दो तो जीरो एफ। क्या पॉसिबल नहीं है, जीरो एफ पॉसिबल नहीं है, वन डी पॉसिबल नहीं है, टू पी पॉसिबल है। तो वन डी क्यों पॉसिबल नहीं है, एन की तो वैल्यू वन है और डी में एल की वैल्यू कितनी आ गई एल की वैल्यू आ गई टू तो एन की एन एल ज़्यादा हो गया एल पॉसिबल नहीं है ज़्यादा होना। ऐसी यहाँ पे ज़ीरो एफ़ तो कुछ होता ही नहीं है। तो यहाँ पे क्या बन गया? One S two S two P ठीक है, आगे बढ़ो। यहाँ पे आ गया थ्री एस फिर लिख दो थ्री पी ठीक है वन के बाद टू आ गया टू के बाद थ्री आ गया। Three S three P three three में से वन माइनस करो टू डी और टू टू में से वन माइनस करो one F one F possible नहीं है टू डी पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे आ गया थ्री एस थ्री पी फिर ऐसी आगे फोर के लिए फाइव के लिए सिक्स के लिए ऐसे करते चले जाएँगे आंसर आता चले जाएगा, चलो करते हैं, मज़ा आ रहा है। फिर four S four P four में से वन माइनस करो थ्री डी थ्री में से वन माइनस करो two F two F possible नहीं है, क्यों पॉसिबल नहीं है? एन की वैल्यू तो हो गई टू और एफ़ में एल की वैल्यू कितनी हो गई? Zero one two three three S P D F F की वैल्यू हो गई थ्री एल ज़्यादा हो गया एल ज़्यादा हो नहीं सकता एन ही ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे आ गया four S three D four P ऐसी फाइव के लिए कर लो आगे। फाइव एस फाइव पी ठीक है? फिर आ गया फोर डी फोर में से बन गए थ्री एफ़ क्या थ्री एफ़ पॉसिबल है? एन की वैल्यू तो है थ्री एल की वैल्यू क्या है? थ्री दोनों सेम हो नहीं सकते एन ज़्यादा होना चाहिए। एन ज़्यादा है, यहाँ पे नहीं है एन ज़्यादा नहीं है तो इसलिए पॉसिबल नहीं है। तो आ गया five S four D five F इस तरीके से सीक्वेंस आगे बढ़ती चली जाती है। हो सकता है थोड़ा कॉम्प्लिकेट लगे तो फिर वापस स्विच कर लो उसी तरीके पे जो हमने यहाँ पे पढ़ा है। कहाँ गया? खैर जो भी है, वहाँ पे स्विच कर सकते हैं। तो अपन अब लास्ट करते हैं इसको और कमेंट किया जा सकता है। कमेंट के लिए वेट रहेगा यहाँ पे। And consider watching the videos carefully and समझने पे फोकस रहना चाहिए। And thank you for listening bye.